नमस्कार दोस्तों, मैं CA Vineet Jain, business success coach and founder business expert 9 PM club, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने इस business expert 9 PM club में। दोस्तों, आज मैं शेयर करने जा रहा हूं आपके साथ एक ज़बरदस्त स्टोरी। जी हाँ, एक ज़बरदस्त कहानी। एक घर में पांच दिए जल रहे थे। एक दिन पहले दिए ने कहा, इतना जलकर भी मेरी रोशनी की लोगों को कद्र नहीं है, तो बेहतर यही होगा कि मैं बुझ जाऊं। और वह दिया खुद को व्यर्थ समझकर बुझ गया। जानते हो वह दिया कौन था? वह था उत्साह का प्रतीक। ऐ देख दूसरा दिया जो शांति का प्रतीक था, कहने लगा, मुझे भी बुझ जाना चाहिए। निरंतर शांति की रोशनी देने के बावजूद भी लोग हिंसा कर रहे हैं और अशांति से रह रहे हैं, तो मेरी इस संसार को ज़रूरत ही क्या है। तो शांति का दिया यह सोच बुझ गया। उत्साह और शांति के दिए बुझने के बाद जो तीसरा दिया हिम्मत का था, वह भी अपनी हिम्मत खो बैठा और बुझ गया। उत्साह, शांति और अब हिम्मत के ना रहने पर चौथे दिए ने बुझना उचित ही समझा। चौथा दिया समृद्धि का प्रतीक था। सभी दिए बुझने के बाद केवल पांचवा दिया अकेला ही जल रहा था। छोटा सा नन्हा सा दिया अभी भी जल रहा था। तब उस घर में एक बच्चे ने प्रवेश किया, एक छोटे से बालक ने प्रवेश किया। उसने देखा इस घर में तो केवल एक ही दिया जल रहा है। वह निराश ना हुआ, वो हताश ना हुआ, वो परेशान ना हुआ, बल्कि खुशी से झूम उठा और उसने चारों बुझे हुए दिए को क्रमशः जला दिया। ऐ सोचकर कि कम से कम एक दिया तो जल रहा है, उसने पांचवा दिया उठाया और बाकी के चार दिए फिर से जला दिए। जानते हो वह पांचवा अनोखा दिया कौन सा था? वह था उम्मीद का दिया। दोस्तों, ज़िंदगी में जब हम कोई भी काम करने जाते हैं तो क्या होता है कि हमें असफलता मिलती है, हमें निराशा मिलती है, पर आपके दिल में, आपके जहन में यदि उम्मीद का दिया जल रहा है, उम्मीद की किरण कायम है, तो आप एक बार और प्रयास करते हैं, फिर से आप हिम्मत कर खड़े हो जाते हैं, क्योंकि आपके अंदर उम्मीद जिंदा है। दोस्तों, जिनके अंदर उम्मीद मर जाती है, जिनके अंदर आशा मर जाती है, तो निराशा घर कर जाती है, और जिसके अंदर निराशा जन्म ले लेती है वह ज़िंदगी में शायद ही कुछ कर पाता है, क्योंकि उसको कम हमेशा हार ही दिखती है। जीतने वाला कोई महान शख्स नहीं हुआ करता, जीतने वाला तो एक जीतने की उम्मीद रखने वाला इंसान हुआ करता है। जीतने की उम्मीद रखता है वह प्रयास तो करता ही रहता है। कितने भी हार बार आप हार जाओ, पर अपने अंदर उम्मीद का जो दिया है, जो किरण है, उसे बुझने मत देना। दोस्तों, इसी के साथ मैं ये स्टोरी को समाप्त करूँगा और आपसे बस यही निवेदन करूँगा, यही गुजारिश करूँगा कि आप अपने अंदर एक उम्मीद का दिया जलाए रखिए, उम्मीद की किरण जलाए रखिए, बाकी सब अपने आप ही हो जाएगा। दोस्तों, यदि आपको ये कहानी और इसका संदेश पसंद आया हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। हाँ, जो उम्मीद हार कर बैठ चुके हैं उनके साथ आप यदि शेयर करेंगे तो उम्मीद जाग उठेगी और वो फिर से प्रयास करने के लिए निकल पड़ेगा और हो सकता है इस मैसेज की वजह से उसके जीवन में एक नई ऊर्जा, एक नया उमंग आ जाए। तो इसे शेयर ज़रूर करें। इसके साथ साथ इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।